नागपुर शहर में कुर्णा का प्रभाव दिन प्रति दिन बढ़ता नजर आ रहा है। इस वज़े से लोगों के मन में पहले से ज़्यादा डर पैदा हो गया। में पूरा लोकडाउन गया था लेकिन जिसका कोई खास असर नहीं हुआ। बलके इसके विपरीग परिनाम देखने को मिले। फिर चाहे वो बड़ी मात्रा में मजदूरवर्ग का एक जगह से दूसरी जगह पलायन हो। या जरुरत बंदों को होने वाले आवश्यक चीजों की कमी। मार्च महिने में सरकार द्वारा के गए लोकडाउन ने केवल लोगों के मानसिक तनाव को बढ़ाया है। देश में अब या आकरा 46 लाग हो चुका है और जल्द ही 50 लाग भी पार पहुच जाएगा। लेकिन इसे रोकने के सारे उपाय व्यर्थ है। कुरुना का संक्रमन अनियंतरित होते जा रहा है। नागपुर शहर में देखते ही देखते केवल 10 दिनों में 15,000 से जादा नई कुरुना के मामले, नई कुरुना के मामलों के साथ संख्या 52,000 के पार हो चुकी है। इस परिस्तिती को देखते हुए लोकडाउन की मांग कर रहे है। कुरुना वाइरस ने पूरी दुनिया को अपनी चपेट में लिया है। चीन से फैला या वाइरस पूरी दुनिया के साथ अब भारत में भी तेजी से फैलता जा रहा है। महराश्रों में नागपूर शहर ये कुल्णा मरिदों के सबसे अधिक संख्या के साथ तीसरे नंबर पर है नागपूर शहर में कुल्णा वाईरस लड़ाई के मद्द नजर जनता की सेवा में जूटे आधिकारी करमचारी भी वाईरस से सुरक्षित नहीं इस कारण आमजनता द्वारा सुरक्षिता के प्रतिदूमच जताय जा रहा है आमनागरी कहो या प्रशास की अधिकारी कुल्णा ने किसी को नहीं बक्षा तो क्या ऐसे में आमजनता सुरक्षित रह पाएगी यह सवाल प्रशासन की व्यवस्ता पर उड़ता है इस कठीन समय में प्रशासन द्वारा कई लापरवाईया भी सामने आई है जिसने आमजनता की परिशानिया बढ़ाई है मरिजों का सही तरीके से इलाज नहीं हो रहा जिस वज़़ा से हजारों लोगों ने अपनी जान से हाथ होया है मेयो मेडिकल अस्पताल में मरिजों के लिए बेड़ उपलब नहीं है उन्हें सही समय में दवाया नहीं दी जा रही है साथ ही अस्पतालों की ओर से प्रशासन की लापरवाई और भिदभाव ने आम लोगों को आक्रोश पैदा कर दिया है लोगों को समय पर अमबुलेंस के सुवेदान नहीं मिल रही मौत हो जाने पर ही घरवालों को सही बौरी नहीं मिल रही लोगों से कुर्णा के नापर पैसे भी लूटे जा रही है गरीबों को ऐसे बिकट स्थिति में फायदा उठाय जा रहा है यह सारी समस्याओं का सरकार सीधे सीधे अंदेखी कर रही है क्यों लोगों के परिशानियों का हल नहीं निकाला जा रहा क्यों इसे रोकनी के लिए सरकार को योचितने नहीं ले रही आज इस हालात के लिए प्रशावसन पूरी तरह से दिमिदार है मरिजों को समय पर प्रात्मिक सुविधा से बंचित रहना पड़ रहा है मरिजों में आक्सिजन की कमी भी देखी जा रही है अस्पताल में बेड उपलब नहीं है जिस वजह से भी लोगों को अपनी जान गवानी पड़ रही शहर में 52,000 कोरुना के मामले हो चुके हैं जिसमें 13,000 केवल एक्टिव मामले हैं जिन में से कुछ लोग होम कॉरिंटाइन हैं तो सवाल ये उटा है कि शहर के तीन बड़े अस्पताल साथ ही अन्यनीजी अस्पतालों जो कोविड के लिए मुहया कराया गया है बाउजदें सभी सुविधाओ के मरीजों को बेड के उपलब नहीं है या फिर इसके पीछे भी पैसे का लालज इन पेशिवरों का थंदा हो गया है प्रशासन मास्त नहीं लगाने वालों पर साथ अध्यान दे रहा है बाकि सारे मसलिकी और किसी का अध्यान ही नहीं है सभी अधिकारी, कर्मचारी, घर में रहकर वीडियो के जरी आमनागरी को से नियमों के पालन की अपील तो कर रहे है लेकिन समय की जरुरत अच्छे स्वास से सुविधा है जो की नदारत है और इस और प्रशासन सोई हुई है NBCN News के लिए दिपिका धनेश्वर के रेपोर्ट